मैं इस वक्त उंभा गाउं की तरफ जा रहा हूं। सुन्भद्र के उंभा गाउं का नाम शायद आपने भी सुना हो। ये वही जगह है जहां जुलाई 2019 में जमीन विवाद में 11 आदिवासियों का नरसंगार कर दिया गया था। इस घटना ने न सिर्फ उत्तरप्रदेश बलकि पूरे देश को जगजोर कर रख दिया था। इस नरसंगार पर खूब राजनीती भी हुई। सरकार ने मृतकों के परिजनों को मुआवजा भी दिया। लेकिन आखिर इस घटना के पीछे की वज़ह क्या थी। क्यों और कैसे आदिवासियों को उन्ही की जमीन से भगाने के लिए मौत के घाट उतार दिया गया। मीडिया के दबाव में नरसंगार के आरोपियों को तो जेल भेज दिया गया। लेकिन क्या SIT ने इस मामले से जुड़े बड़े नामों को बचाने की कोशिश की और क्या मृतकों के परिजन सरकारी मुआवजे से संतुष्ठ हैं। जल्द देखिए क्विंट हिंदी की एक ग्राउंड रिपोर्ट जिसमें हम इन ही सवालों के जवाब तलाशेंगे।